मार्वल स्टूडियो की तरफ से फेस फोर की एंडिंग इमोशनल तरीके से हुई है। वकांडा फॉरएवर मूवी की स्टार्टिंग भी इमोशनल तरीके से होती है और एंडिंग भी इमोशनल तरीके से होती है। Review for Black Panther Wakanda Forever reviews trailer LC channel के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। तो चलिए बात करते हैं कैसी है मूवी और पोस्ट क्रेडिट सीन में क्या दिखाया गया है। ये वीडियो स्पॉइलर फ्री होने वाला है। तो मूवी की शुरुआत होती है किंग टचाला के इमोशनल फ्यूनरल के साथ, जहां पर हमें दिखाया जाता है कि वकांडा की जनता अपने राजा को नम आंखों से अंतिम विदाई देती है। चैडविक बोसमैन सर को जिस तरह से इसमें विदाई दी गई है, उससे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये किसी मूवी का सीन है। डायरेक्टर रियान सर ने बहुत ही अच्छे से इस फ्यूनरल को दिखाया है, जो हमें भी इमोशनल से भर देता है। और फिर हमें आगे देखने को मिलता है कि वकांडा के राजा नहीं रहने पर बाहरी लोग वकांडा के रिसोर्सों को हड़पने की कोशिश करते हैं। दूसरे देश की सेनाएं कई बार कोशिश करती है वकांडा पर हमला करने की, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाते हैं। फिर एंट्री होती है नेमोर की, किंग ऑफ अटलांटिस, जो अपनी सेना के साथ वकांडा को चारों तरफ से घेर लेता है। लेकिन आगे क्या होता है वो आपको मूवी देखने के बाद पता चलेगा। ये मूवी पौने तीन घंटे की है, जो थिएटर में रिलीज हो चुकी है, वो भी हिंदी डबिंग में। इस मूवी की हिंदी डबिंग अच्छी है, कुछ कुछ डायलॉग आपको कॉमेडी वे में अच्छे से हंसाएंगे। इस मूवी में दो पोस्ट क्रेडिट सीन होने वाले थे, लेकिन एक ही रखा गया। Director Ryan Coogler sir emotionally दिमाग से खेल गए, क्योंकि इसमें अगर डॉक्टर डूम का पोस्ट क्रेडिट सीन दिखा दिया जाता तो ब्लैक पैंथर पर कोई बात नहीं करता, इसलिए उन्होंने आने वाली बड़ी मूवियों का पोस्ट क्रेडिट सीन ना दिखाते हुए ब्लैक पैंथर के ही पोस्ट क्रेडिट सीन को बताया कि अगला किंग टचाला कौन बनने वाला है। इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें सूरी को दिखाया है, जो समुद्र किनारे बैठी हुई होती है। वहीं पर किंग टचाला का बेटा प्रिंस टचाला आता है, जिसे हमें दिखाया गया है। आने वाली मूवियों में ही हमें शायद तक नया ब्लैक पैंथर मिल जाएगा। इस मूवी में हमें दूसरे कैरेक्टर को भी अच्छे से दिखाया है। वहीं बीजीएम की बात करें तो वकांडा का जो बीजीएम है वो हमें पता ही है कितना शानदार और बढ़िया है। लेकिन वहीं नेमोर किंग ऑफ अटलांटिस समुंदर का जो बीजीएम है वो भी शानदार है। मूवी जितनी इमोशनल टच है उतनी इंगेजिंग भी है। मूवी के हर फाइट सीन भी शानदार है। मूवी का वीएफएक्स भी अच्छा है। नेमोर को छोटे छोटे पंखों के साथ उड़ता हुआ दिखाया है, वो बहुत ही बढ़िया लगा, ताकि ऐसा ना लगे कि इस कैरेक्टर को कैसे कॉपी किया गया हो। वन टाइम वॉच तो है। वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।